जय हिंद। BRO GREF की भर्ती जो कि आपके साल 2021 में आई है 28 जून को, उस भर्ती के बारे में आपके एक नोटिफिकेशन आया था कि 30 जून को आपकी जो लिस्ट है एडमिट कार्ड की वो अपलोड कर दी जाएगी, यानी कि जितने भी आपके eligible candidate हैं जिनको एडमिट कार्ड भेजे जाने हैं उन सभी का नाम लिस्ट में दे दिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, 30 जून को आपकी लिस्ट नहीं आई। तब बार बार आपके डाउट आ रहे थे कि जो लिस्ट है 30 जून को पब्लिश क्यों नहीं की गई। तब हमने आपको कहा था कि प्लीज़ आप लोग 10-11 तारीख तक वेट कीजिए, कोई ना कोई अपडेट आपको लिस्ट के बारे में जरूर से जरूर देखने को मिल जाएगी आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। वही हुआ है, आपकी जो लिस्ट है उसके बारे में एक अपडेट मिल गई है आपको, जो बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि जो अभी आपका ऑफिशियल अपडेट आया है, आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, क्या उसमें जो डेट दी गई है आपके एडमिट कार्ड की लिस्ट की, क्या बिल्कुल एग्जैक्ट डेट है, क्या आपकी जो लिस्ट है वो जारी होने वाली है, और अगर होने वाली है तो कौन-कौन सी पोस्ट की जो लिस्ट है, जो एडमिट कार्ड है वो जारी किए जाएंगे। तो देखिएगा बिना किसी देरी के चलिए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपका पब्लिश हुआ है वो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा हमने आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन की हुई है। जो भी आपके नई न्यूज़ आते हैं, जो भी आपके नए नोटिफिकेशन आते हैं, वो आते हैं व्हाट्स न्यू के सेक्शन में। यहाँ पर जो आपका नया नोटिफिकेशन दिया गया है वो देखिए आपका दिया गया है किस भर्ती के बारे में, जिसका विज्ञापन संख्या एडवर्टाइजमेंट नंबर 1/2021 है उस बारे में। जब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं तो आपके सामने ये वाला नोटिस ओपन हो जाएगा। अब इसमें देखिए क्या कुछ कहा गया है। नंबर एक पे देखिए कि प्लीज़ रिफर टू, यानी कि आपको वो नोटिफिकेशन देखना है कौन सा, जो कि आपका नोटिस पब्लिश हुआ था डेट 28 जून 2021 को। अब कौन सा नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ था, तो बात हो रही है आपके इस नोटिफिकेशन की जो कि 28 जून को पब्लिश हुआ था। इसमें क्या कहा गया था देखिए कि नंबर पॉइंट बी देखिए, 30 जून 2021 को आपके जो eligible candidate हैं उन सभी की जो लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी। यहाँ पर प्लीज़ मैं पहले ही बता रहा हूँ कि एक पॉइंट बिल्कुल नोट कीजिए, कौन सा, एक्सपेक्टेड वाला। एक्सपेक्टेड थी आपकी डेट 30 जून 2021 वाली। अब यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि आपकी जितनी भी इस भर्ती में पोस्ट रहने वाली हैं उन सभी की जो भी आपकी प्रोसेस है आपकी एप्लीकेशन की वो अंडर प्रोसेस है, यानी कि आपकी जो प्रोसेस है फॉर्म की, जो एडमिट कार्ड भेजने की, जो आपके एप्लीकेशन है उनको आपके हिसाब से जो एडमिट कार्ड हैं वो भेजे जाने हैं या फिर नहीं, वो सब आपकी अंडर प्रोसेस है। अब जो आपकी लिस्ट पब्लिश होनी थी, जो भी eligible candidate हैं जिनकी लिस्ट पब्लिश होनी थी, कब होनी थी, 30 जून 2021 को। अब वो कब जारी होगी, अपलोडेड बाय 20 जुलाई 2021। 20 जुलाई 2021 को अब जो आपकी डेट है वो दी गई है एडमिट कार्ड के लिस्ट की पब्लिश होने की। लेकिन फिर से मैं बोल रहा हूँ, देखिएगा एक्सपेक्टेड क्या है, एक्सपेक्टेड यानी कि वही वर्ड जो कि 30 जून को आपके नोटिफिकेशन में दिया गया था वही शब्द आपका फिर से दिया गया कि एक्सपेक्टेड है, ये भी कंफर्म नहीं है, बिल्कुल भी एग्जैक्ट डेट नहीं दी गई है, ये भी एक्सपेक्टेड डेट है कि 20 जुलाई तक आपकी जो लिस्ट है वो जारी हो जाएगी। अब एक बात नोट कीजिए यहाँ पर देखिएगा, मैंने जो ग्रिफ की ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन की हुई है और यहाँ पर जो बीआरओ के द्वारा ट्वीट किए जाते हैं वो आपको इस सेक्शन में देखने को मिलते हैं। 11 जुलाई 2021 को यहाँ पर एक ट्वीट किया गया था, किसके द्वारा? बीआरओ के द्वारा। तभी इन्होंने क्या कहा था कि जो आपकी लिस्ट है 30 जुलाई 2021 तक वो पोस्टपोन हो गई है। कौन सी लिस्ट है? जो कि आपकी 28 जून के नोटिफिकेशन में दी गई थी कि 30 जून को पब्लिश होगी, वो अब कब तक पोस्टपोन हो गई है? 30 जुलाई 2021 तक। ये कब की अपडेट है आपकी? 11 जुलाई 2021 की अपडेट है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा कि अब इस नोटिफिकेशन में आपको 20 जुलाई की डेट दे दी गई है, यानी कि जो ट्वीट किया गया था कब? 11 जुलाई को। यहाँ पर इन्होंने ये नहीं कहा था कि 30 जुलाई 2021 से पहले पहले आपकी जो लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी, कोई कंफर्म डेट, कोई एग्जैक्ट डेट इन्होंने नहीं दी थी। लेकिन एक दिन बाद ही, यानी कि आज 12 जुलाई को जो आपकी लिस्ट है उसकी डेट आ गई है। वो डेट कौन सी है? 20 जुलाई की। अब प्लीज़ मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनिए, जो बीआरओ की प्रोसेस है आपकी लिस्ट की वो देखिए। सबसे पहले आपको नोटिस आया था, कब आया था? 28 जून 2021 को, जिसमें लिस्ट की अपडेट दी गई थी। क्लियर है। नंबर दो देखिए, फिर आपको 30 जून का वेट करना पड़ा, दो दिन आपका 30 जून आया लेकिन आपकी लिस्ट नहीं आई। ठीक है जी। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर 11 तारीख को एक ट्वीट आया जो कि अभी हमने आपको दिखाया है, उसमें क्या कहा गया 30 जुलाई तक आपकी लिस्ट पोस्टपोन कर दी गई है। उसके बाद नंबर चार देखिए, आज आपकी जो 12 जुलाई है वहां पर आपको अपडेट दी गई है कि 20 जुलाई 2021 को आपकी जो लिस्ट वो जारी कर दी जाएगी। तो नंबर चार आपका 20 जुलाई। अब थोड़ी सी प्रोसेस को देखने की आप जो समझने की कोशिश कीजिए। 28 जून को यहाँ पर आपको नोटिस दिया गया 30 जून के बारे में। चलिए मान लेते हैं कि इस बार आपकी जो अपडेट थी BRO GREF की वो झूठी निकली, यानी कि कुछ Reason हो सकते हैं। आपको भी पता है कि भर्ती ऐसे नहीं होती है, बहुत सारे जो इंतजाम है वो डिपार्टमेंट को करने पड़ते हैं। तो मान लेते हैं कि आपकी जो लिस्ट है वो पोस्टपोन हो गई थी, बहुत सारे Reason इसके हो सकते हैं। उसके बाद आपकी जो डेट आई थी वो कब आई थी? वो आई थी आपकी 30 जुलाई 2021 की। कब? आपकी 11 तारीख को। तो 11 तारीख को जो आपकी अपडेट आई थी उसमें आपको क्या कहा गया कि 30 जुलाई को आपको वेट करना पड़ेगा, 30 जुलाई तक आपको जो लिस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर वो कंफर्म नहीं थे, उन्होंने क्या कहा था कि एक्सपेक्टेड है। फिर उन्होंने क्या कहा नंबर तीन पे कि 11 जुलाई को क्या कहा था कि 30 जुलाई तक आपको वेट करना होगा। फिर इन्होंने नंबर चार पे क्या कहा है कि 20 जुलाई को आपकी लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ से हम लोग साफ-साफ देख सकते हैं कि अभी जो प्रोसेस आपकी वो अंडर प्रोसेस है। कहने का मतलब ये है कि 28 जून को इन्होंने ये कहा था कि लिस्ट आ जाएगी, मतलब उनकी जो प्रोसेस थी आपकी एप्लीकेशन की वो पूरी हो चुकी थी, इसीलिए 30 तारीख डेट दी थी। चलिए मान लेते हैं उनसे गलती हो गई। फिर 11 तारीख को इन्होंने फिर से ये बात कही कि 30 जुलाई तक आपकी लिस्ट आएगी, मतलब उनकी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी थी, सिर्फ आपको लिस्ट जारी करनी थी। उसके बाद एक दिन बाद ही इन्होंने फिर से डेट दे दी है, कौन सी? 20 जुलाई की। तो यहाँ से हम लोग साफ-साफ ये देख सकते हैं कि जो आपकी एप्लीकेशन की प्रोसेस है ना वो कंप्लीट हो चुकी है। अब एडमिट कार्ड कितने बच्चों को भेजे जाने हैं, बस ये BRO GREF के द्वारा जो है एक मान सकते हैं कि आपका एग्जैक्ट नहीं है कि कि कितनी पोस्ट के कितने बच्चों को एडमिट कार्ड भेजे जाएं, यानी कि एप्लीकेशन है उनकी जो स्क्रूटनी है, जो वेरिफिकेशन है वो आपको हो चुका है। बस एक बात, एक लिस्ट जो आपकी आनी है वो एडमिट कार्ड की लिस्ट आनी है आपकी CUT OFF की, यानी कि कितने बच्चों को कितनी CUT OFF पर एडमिट कार्ड भेजे जाएं। बस इसी को लेकर संशय बना हुआ आपका जो BRO GREF है उसके द्वारा जैसे ही आपका एक क्लियर होता है आपकी जो लिस्ट है वो जारी हो जाएगी। एप्लीकेशन की प्रोसेस आपकी कंप्लीट हो चुकी है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, क्योंकि 28 जून को ये बात आपकी साफ हो चुकी थी कि अगर 30 जून को लिस्ट आनी है तो एप्लीकेशन की जो आपकी प्रोसेस है वो पूरी हो चुकी है। बस आपको वेट किस चीज़ का करना पड़ेगा, आपको लिस्ट का जो वेट है वो करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर देखिएगा 20 जुलाई को जो आपकी डेट दी गई है वो भी एक्सपेक्टेड है, लेकिन हम इतना कह सकते हैं, मैं ये नहीं बोला कि 20 जुलाई को आपकी लिस्ट आ जाएगी, लेकिन इतना 101% कह सकता हूं। मैंने पहले भी कहा था कि 10 जुलाई तक वेट कीजिए, 101% आपको अपडेट देखने को मिलेगी। वैसा ही हुआ है, आपको अपडेट मिल गई थी 11 जुलाई को और 12 जुलाई को फिर से आपको जो नोटिस है वो आ गया है। और अब मैं फिर आपको बोल रहा हूँ कि 101% 20 जुलाई को नहीं कहता कि आ जाएगी, लेकिन जुलाई के लास्ट तक यानी कि 30 जुलाई से पहले पहले आपको जो लिस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ ये बात। बस 20 जुलाई को आप लोग ध्यान में मत रखिए, चलिए माइंड से निकाल दीजिए, लेकिन 30 जुलाई से पहले पहले आपको ये माइंड में बैठा लेना कि आपकी लिस्ट आने वाली है, वो चाहे 30 जुलाई को आए, 29 जुलाई को या फिर 20 जुलाई को आए। तो ये कुछ अपडेट है आपके एडमिट कार्ड की लिस्ट के बारे में। यहाँ पर जो एक और जो छोटी सी प्रोसेस हो सकती है वो क्या हो सकती है कि देखिएगा, जो आपका 28 जून को नोटिफिकेशन जारी हुआ था, इसमें नंबर 5 में ये कहा गया था कि जो आपके मैसन की भर्ती है उसके जो कैंडिडेट होने हैं eligible candidate, उनकी संख्या कम है, इसके लिए जो आपकी प्रोसेस होने वाली है वो बाद में होगी। लेकिन एक और Reason जो आपकी लिस्ट का लेट होने का बनता है वो है आपकी मैसन की भर्ती, यानी कि BRO GREF जो है ऐसा हो सकता है, हम एक्सपेक्टेड आपको बोल रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि जो आपके मैसन के प्रोसेस है ना वो भी आपकी जितनी अदर पोस्ट है, draughtsman, supervisor store, radio mechanic, lab assistant, store keeper technical और डीईएस यानी कि ड्राइवर इंजन स्टैटिक, इन सभी भर्तियों के साथ ही आपकी जो मैसन की प्रोसेस है वो भी कर दी जाए। यानी कि आपकी जो लिस्ट है मैसन की, जो कि इन्होंने ये कहा था कि बाद में पब्लिश करी जाएगी, वो आपकी इन भर्तियों के साथ ही जो जारी कर दी जाए। तो इसी को लेकर शायद मैं आपको 99% बोल सकता हूँ कि इसी को लेकर जो आपकी लिस्ट है वो पोस्टपोन हो रही है, ताकि जो मैसन की भर्ती है इसके लिए जो ग्रीफ है इसका अदर यानी कि बार बार टाइम वेस्ट ना हो इन भर्तियों के साथ ही अगर इनको भर्ती करवानी है तो इनके साथ ही जो अदर पोस्ट हैं इनके साथ करवा दी जाए और जो आपकी प्रोसेस है वो भर्ती की पूरी कंप्लीट हो जाए। ये दो Reason बनते हैं आपके एडमिट कार्ड की जो लिस्ट है उसके पोस्टपोन होने का। तो उम्मीद है कि 20 जुलाई को जो इन्होंने डेट दी है इनको लिस्ट आपकी अपडेट कर दी जाए। 30 जुलाई तो आपके लास्ट है, कंफर्म है, लेकिन 20 जुलाई को भी आपके 99% चांस आपकी बार की लिस्ट आ जाएगी। तो देखते हैं कि आपकी क्या अपडेट रहती है आने वाले टाइम में। 20 जुलाई का वेट रहेगा। जैसे ही कोई भी आपकी 20 जुलाई या फिर इससे पहले छोटी से छोटी या फिर बड़ी से बड़ी अपडेट आती है आपके पास पहुंचा दी जाएगी। तो इसके लिए आपके अपने चैनल SCKT MASON को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जुड़े रहिएगा। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।